कुल मिला के अभी तक एक सौ तिरालीस, वन फोर्टी थ्री सांसद को निलंबन किया। हमारा देश का इतिहास में तो नहीं है, दूसरे देश का इतिहास में भी संसद का एक ही सत्र में इतना संसद को निलंबन करना कोई भी देश के इतिहास में नहीं है। विपक्ष का क्या कसूर है? विपक्ष का एक ही अपराध है, तेरह दिसंबर संसद में जो सुरक्षा के गाफिलती हुआ था, विपक्ष जानना चाहता, हमने सिर्फ जानना चाहता क्यों हुआ, कैसे हुआ, कौन जिम्मेदार है। गृह मंत्री जी सदन में आए और आके बोले कि कौन कौन जिम्मेदार है, किसके कसूर के लिए ये लोग जो इंट्रूडर, जो अनुप्रवेशकारी आ गया था, गैस कैन लेके कैसे आ गया था, यह जानना चाहता। हम अगर सरकार से जवाब नहीं मांगेंगे तो किससे जवाब मांगेंगे? लेकिन ये लोग संसद में आना नहीं चाहते हैं। प्रधानमंत्री बाहर दुख जताते हैं, गृह मंत्री जी बाहर बात बोलते हैं, लेकिन संसद में आना नहीं चाहते हैं। अरे प्रधानमंत्री संसद के नेता है, सदन के नेता है, सदन के नेता को सदन में आना चाहिए। गृह मंत्री जी लोकसभा के मेंबर है, उनको आना चाहिए, नहीं आते हैं। और इन्होंने इनको सस्पेंड करना था प्रताप सिम्हा को, महुआ मोइत्रा जी को सस्पेंड किया क्योंकि पासवर्ड शेयर किया था। उससे बड़ा गुनाह किया प्रताप सिम्हा जिन्होंने पास इशू किया था, उनको सस्पेंड भी नहीं किया, उनको पूछताछ भी नहीं किया, गिरफ्तार भी नहीं किया। किया किसको? हमारे एक सौ तिरालीस सांसद को निलंबन किया। हम जैसे लोकसभा में तीन और राज्यसभा में ग्यारह सांसद को प्रिविलेज कमेटी में भेजा। ये सारे देखो, ये तानाशाही। एक जमाना में जर्मन, जर्मन में जब हिटलर शासक सत्ता में रहे तब भी ऐसे विपक्ष को खत्म कर दिया था। लेकिन आज जर्मन में हिटलर का कोई स्मारक, कोई मेमोरियल नहीं है। इटली में मुसोलिनी का कोई मेमोरियल नहीं है। इन लोगों का मेजॉरिटी जरूर है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी जरूर है, और मेजॉरिटी के बजाय से ये लोग तानाशाही चल रहा, चला रहा है। लेकिन तानाशाही कभी ज़्यादा दिन नहीं रहते, तानाशाही खत्म होते हैं। इनका भी काउंटडाउन शुरू हो गया है, जनता जागेगा और इनको भी, इनका तानाशाही को भी खत्म करेगा। ये कोई पार्टी का बात नहीं है, कोई गठबंधन का बात नहीं है। जब जनता जनार्दन जब फैसला लेते हैं तब कोई पार्टी या गठबंधन का जरूरत नहीं होते। विधानसभा का चुनाव अलग है और देश का चुनाव अलग है। दो हज़ार तीन में राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये सारे में हमने नहीं जीता था, लेकिन दो हज़ार चार में यूपीए का सरकार हुआ था। दो हज़ार अठारह में ये तीनों राज्यों में हमने जीता था, लेकिन केंद्र में मोदी जी के सरकार बनी। तो विधानसभा के चुनाव और लोकसभा के चुनाव अलग है। अभी जनता जाग गया, जनता यह तानाशाही दिख रहा है, जनता लो-, लोकतंत्र के हत्या दिख रहा है। और मुझे पूरा उम्मीद है, मेरे को पूरा उम्मीद है ये जनता जनार्दन सही फैसला लेगा और यह सरकार को भारत महासागर में फेंकेगा। assam के जो डिलिमिटेशन, या अगर जिन्ना साहब जिंदा रहते तो वो बहुत खुश होता था। एक तरफ हिंदू एक तरफ मुसलमान कर दिया, जो जिन्ना साहब का जो फॉर्मूला था। ये hemanta biswa sharma के आत्मा में जिन्ना साहब का आत्मा गया था और इसलिए ये सारे किया। देखो ये डिलिमिटेशन से ये तो बीजेपी जरूर उनका फायदा के लिए, लेकिन नतीजा अलग होगा। डिलिमिटेशन जनता नाखुश है और जब नतीजा आएगा आप देखोगे ये डिलिमिटेशन से बीजेपी का फायदा नहीं होगा, जनता अलग तरफ का डिसीजन, अलग तरह का फैसला दे देगा चुनाव में। हमने भी सुना खड़गे साहब और मम-, खड़गे साहब को प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाने के लिए ममता जी भी प्रस्ताव किया और केजरीवाल जी भी उसको समर्थन किया। लेकिन खड़गे साहब ने क्या कहा? देखो congress का नेता कैसा होता है, खड़गे साहब ने कहा पहले चुनाव जीतने दो उसके बाद निर्णय होगा। और यही congress का परंपरा है। हमारे जो पार्लियामेंट्री पार्टी होते हैं, पार्लियामेंट्री जो सांसद जीत के आएगा वो सांसद आके तय करता है कौन प्रधानमंत्री बनेगा। लेकिन ये बीजेपी के फॉर्मूला है कौन पहले प्रधानमंत्री होगा, वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म में जो होता है वही बीजेपी करते हैं। लेकिन खड़गे साहब congress के अध्यक्ष है, इसलिए कहा पहले चुनाव जीतो उसके बाद फैसला करो। हमारा तो ये हमारे लिए तो आनंद का बात है, हमारा अध्यक्ष को उन लोगों ने प्रस्ताव किया, लेकिन हमने संसदीय जो लोकतंत्र उसको मानते हैं और संसदीय लोकतंत्र ये कहते हैं चुनाव के बाद प्रधानमंत्री तय होते हैं। जब विपक्ष नहीं है, विपक्ष का सिर्फ 40 या 41 सांसद है, तो सारे विपक्ष ही बाहर है, तब इसमें बहस कहाँ होगा? सत्ता पक्ष जो चाहेगा वही होगा। अगर हम, हम वहां रहते तो हम इस कानून का क्या क्या निगेटिव है वो दिखाते। अभी तो दिखाने का कोई नहीं है। सारे डेढ़ सौ, लगभग डेढ़ सौ सांसद को सदन के बाहर रख के ये चर्चा हो रहा है, इसमें कोई फायदा नहीं है। अगर सरकार अच्छे तरह के निर्णय चाहते तो हमका अंदर रख के इसका चर्चा करते।